हेलो फ्रेंड, मैं आनंद राज आप सब भी देखिए बीएड वाले का वन टू फाइव में तो रिजल्ट नहीं देगा, तो देखिए अब आप क्या करना है। बोला है अक्टूबर में हम दूसरा फेज का बहाली भी देंगे, टीचर बहाली। तो देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, फिर bpsc एग्ज़ाम लेगी और फिर आपको टाइम नहीं मिलेगा पढ़ने के लिए, इसीलिए अभी से ही पढ़ाई में लग जाइए। देखिए इसमें आपका सिक्स टू बीएड वाले जो भी है, क्योंकि देखिए नहीं बहाली देगी तो बीएड वाले तो समझिए कि चुनाव है। और आप देखिएगा 2018 से जो बीएड किए हैं 2023 तक, उसको तो कुछ नहीं मिला बीएड वाले को। इसीलिए बहाली एकदम पक्का है कि अक्टूबर में बहाली आएगा और फिर bpsc एग्ज़ाम लेगी और जल्दी एक महीना के अंदर में भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लेगी। इसीलिए अभी से ही पढ़िए। और जो क्वेश्चन आपका सिलेबस के बारे में हम बताएंगे तो वो एकदम गारंटी है कि आपका बहाली आएगा ही आएगा, क्योंकि बीएड वाले जितना भी है बहाली नहीं आएगा तो चुनाव है, चुनाव है, देख ही रहे हैं, नहीं चुनाव में बहाली देगा बीएड वाले को तो समझ रहे हैं कुछ मिलने वाला नहीं है ये सबको। इसीलिए एकदम बहाली आएगा। और six to eight, nine tenth और इलेवेंथ ट्वेल्थ तीनों का बहाली आएगा। सिक्स टू एट में ज़्यादा रहेगा क्योंकि इससे पिछले बार बहाली तो आया नहीं था। तो वही लिखा है बीएड वाले नहीं बनेंगे प्राथमिक शिक्षक, इसी माह के अंतिम सप्ताह में परिणाम उसका आने वाला है। लिखा हुआ है अक्टूबर में मिडिल स्कूलों में शिक्षक के बावन हज़ार पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया होगी शुरू। एकदम निश्चित है कि होगा ही होगा। क्यों होगा कि देख ही रहे चुनाव है, तो लिखा हुआ है कि मध्य विद्यालयों में बावन हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया अक्टूबर में शुरू होगी। राज्य में मध्य विद्यालय कुल संख्या इकतीस हज़ार दो सौ संतानवे है, जहां कक्षा छः से आठ तक पढ़ाई की व्यवस्था है। मंगलवार को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक और bpsc के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के बीच नियुक्ति प्रक्रिया की समीक्षा हुई। इसके बाद के के पाठक ने शिक्षा विभाग में मध्य विद्यालयों में होने वाले शिक्षकों की रिक्तियों को लेकर बैठक की और शिक्षकों की नियुक्ति कराने का फैसला लिया। इधर आयोग द्वारा प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर ली गई परीक्षा में बीएड डिग्रीधारी अभ्यर्थियों का रिजल्ट जारी करने पर अंतिम निर्णय नहीं हो सका है। आयोग द्वारा इस संबंध में शिक्षा विभाग में से जानकारी मांगी तो विभागीय पदाधिकारी ने इस संबंध में महाधिवक्ता के से राय लेने के बाद कोई निर्णय लेने की बात कही। ये तो पहले से ही तय था कि अब सुप्रीम कोर्ट के बात को कौन टाल सकता है।
अब देखिए बीएड वाले का तो रिजल्ट प्राइमरी में नहीं आएगा, तो अब आप लोग एकदम पढ़ाई में अभी से ही लग जाइए, समझे। जो लोग स्टेट दिए होंगे उसका और सिक्स टू एट का, समझ गए, इसके पढ़ाई में एकदम लग जाइए। अब देखिए लिखा हुआ है इसमें कि जो आपका डीएलएड, सिर्फ डीएलएड का रिजल्ट आएगा आपका, और जल्दी ही आपका रिजल्ट क्या हो जाएगा, जारी हो जाएगा। जो भी 25 सितंबर तक बोला गया है कि डीएलएड का रिजल्ट जारी हो जाएगा, तो जो अक्टूबर में बहाली आएगा एकदम अक्टूबर, देखिए bpsc एकदम टाइम पर जो बोली थी कि हम 24 तारीख से एग्जाम लेंगे, 24 तारीख से एग्जाम वो ली, इसीलिए अक्टूबर में बहाली आएगा और नवंबर तक एग्जाम कंडक्ट एकदम करवा ही लेगी, समझे। तो अभी से ही एकदम अच्छा से पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए अभी से ही, और आपका इसी में क्या कि भीड़ भीड़ भी है, इसीलिए आप लोग पढ़ाई में एकदम लगे रहिए, समझे। तो ये चीज़ है, तो जो भी लोग हैं स्टार्ट कर दीजिए, समझिए। कल बैठक भी हुआ था, इसमें बोला गया कि बीपीएस बीएड वाले के रिजल्ट अभी नहीं जारी किया जाएगा, सिर्फ डीएलएड वाले का रिजल्ट जारी करेगा, ठीक है। Thank you.